हेलो एवरीवन, costing में आज हम लोग न्यू टॉपिक करने जा रहे हैं, that is estimated cost sheet. Last lecture में ही मैंने आपको बताया था कि आज हम Estimated cost sheet करेंगे। Now what is estimated cost sheet? Estimation का मतलब क्या होता है? एजम्पशन। बेटा यहाँ पे आपको ऑलरेडी एक trading and profit and loss account बना कर दिया रहेगा, उसके बेस पे मतलब एक ईयर का आपको वन ईयर का टोटल इन्फॉर्मेशन दिया रहेगा और उसके बेस पे हमको क्या करना है, नेक्स्ट ईयर का Estimated cost sheet बनाना है। आपको वहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया रहेगा, उसके बेस पे उसको इंक्रीज एंड डिक्रीज करना रहता है। सो देखेंगे कि Estimated cost sheet कैसे बनता है। पूरा यहाँ पे मैंने दोनों, एक करंट ईयर का और एक नेक्स्ट ईयर का cost sheet बना के रखा है मैंने आपके लिए। नाउ हम देखेंगे कि कैसे बनता है। तो सबसे पहले मैं आपको पूरा problem क्या करूँगा, एक्सप्लेन करूँगा। आप problem देखेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, problem सॉल्व करेंगे। सो देखेंगे वहाँ पे दिया है, supervision company furnish you with the following information about its 1000 TV sets manufactured and sold during the year. मतलब ड्यूरिंग द ईयर जो हमारा करंट ईयर है उसमें हम क्या कर रहे हैं, 1000 टीवी सेट क्या कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उसका हमको पूरा इंफॉर्मेशन दिया रहेगा और उसके बेस पे नेक्स्ट ईयर हमने कितना क्या करना, प्रोड्यूस करना है, उसका एक Estimated cost sheet प्रिपेयर करना पड़ेगा। नाउ आपको इन्फॉर्मेशन में दिया, सबसे पहले मटेरियल 18 लाख, आपको पता है ये हमारा डायरेक्ट मटेरियल हो जाएगा। Direct wages second that is 10 lakh. Power and store ये हमारा फैक्ट्री ओवरहेड्स होता है। इनडायरेक्ट वेजेस हमारा फैक्ट्री ओवरहेड्स होता है। फैक्ट्री लाइटिंग फैक्ट्री ओवरहेड्स होता है। Cost of rectifying defective work ये भी हमारा कहाँ पे जाएगा, फैक्ट्री ओवरहेड्स में जाएगा। ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव आपका एक्सपेंसेस या ऑफिस में जाएगा आपका। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस कहाँ पे जाएगा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड में जाएगा आपका। एंड सेल ऑफ स्क्रैप, आपको पता है कि सेल ऑफ स्क्रैप हम क्या करते हैं, फैक्ट्री ओवरहेड्स में से माइनस कर देते हैं। Now sale of 1000 TB set that is 62 lakh, मतलब यहाँ पे आपको सेल का अमाउंट मिल गया है। अगर प्रॉफिट नहीं भी दिया रहेगा तो जो हमारा बैलेंसिंग फिगर आएगा वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। एंड लास्ट में दिया है repair and depreciation of machinery, सबको पता है मशीनरी का यूज़ कहाँ पे होता है, फैक्ट्री में, तो ये फैक्ट्री ओवरहेड्स में आपका जाएगा। आगे दिया है prepare the cost sheet of the above year showing the element of cost per unit. Prepare also the estimated cost sheet for the next year, assuming that next year का भी cost sheet आपको बनाना है। बोलो assuming that, क्या assumption लेना है? First, material cost and direct wages cost will increase by 10% and 15%. That means what? Current year में जो भी हमारा material and हमारा direct wages है वो next year में क्या हो जाएगा, increase हो जाएगा, that is 10 to 15%. 10% material and 15% आपका डायरेक्ट वेजेस ये हमारा कॉस्ट पर यूनिट पे क्या करते हैं हम बढ़ाते हैं। टोटल में तो बढ़ेगा नहीं, मटेरियल का कॉस्ट बढ़ जाता है, लेबर के कॉस्ट बढ़ जाते हैं, तो कॉस्ट पर यूनिट पे उसको हम कैलकुलेट करेंगे। Factory overheads will be recovered as percentage of direct wages. यहाँ पे हमको थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। बोल रहे हैं कि हमारा जो फैक्ट्री ओवरहेड्स है will be recovered as percentage of direct wages, मतलब इस साल का जो हमारा फैक्ट्री ओवरहेड्स रहेगा वो डायरेक्ट वेजेस के परसेंटेज पे रहेगा एज लास्ट ईयर, मतलब लास्ट ईयर के बेस भी क्या करेंगे हम नेक्स्ट ईयर में करेंगे। Third, office overhead and selling overheads will be recovered as percentage of work cost. जो हमारा ऑफिस ओवरहेड्स है और हमारा जो सेलिंग ओवरहेड है वो हमारा क्या रहेगा, परसेंटेज ऑफ वर्क कॉस्ट। तो ये आपका फॉर्मूला यहाँ पे मैंने जगह रखा है, उसमें आपको पूरा ऊपर वर्किंग नोट करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आपका ऑफिस एंड आपका सेलिंग किसके बेस पे है, आपका वर्क कॉस्ट पे है। एंड आगे दिया है as last year and 1500 TV sets will be produced. Next year में हम लोग क्या करना है, 1500 टीवी सेट क्या करना है आपको प्रोड्यूस करना है and sold at 6600 each in the next year. और जो हमने 1500 सेल किया उसको 6600 के बेस पे या रेट पे क्या करना है, सेल करना है। तो यहाँ पे भी हमको सेल मिल जाएगा, तो जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। नाउ सो करंट ईयर में आपने देखा 1000 टीवी सेट सेल किया है आपने, उसका पूरा आपको क्या दिया है, अमाउंट दिया है, कॉस्ट दिया है। और नेक्स्ट ईयर में आपको 1500 टीवी सेट क्या करना आपको प्रोड्यूस करना है। तो इसी साल में ही हम नेक्स्ट ईयर का क्या करेंगे, एस्टिमेशन निकालेंगे कि नेक्स्ट ईयर में हमको कितने पैसे की, कितने अमाउंट की, कितने कॉस्ट की रिक्वायरमेंट है। सो देखेंगे यहाँ पे हम लोग सबसे पहले जो हमको इन्फॉर्मेशन दिया है उस इन्फॉर्मेशन के बेस पे हम पहले करंट ईयर का क्या प्रिपेयर करेंगे, cost sheet प्रिपेयर करेंगे। तो देखेंगे आपको जो भी इंफॉर्मेशन दिया था आपका, जिसमें आपको सबसे पहले क्या दिया था, डायरेक्ट मटेरियल। तो हम यहाँ पे देखेंगे फर्स्ट आपको दिया था डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट मटेरियल ये वर्किंग नोट नंबर है, जहाँ पे वर्किंग नोट करेंगे वहाँ पे नंबर डाल देंगे तो एग्जामिनर को क्लियरली समझ में आएगा कि कहाँ पे हमने कैलकुलेशन किया उसका। तो डायरेक्ट मटेरियल हमारा 18 लाख कॉस्ट दिया उसका, एंड आप सबको पता है कि इस साल में हमने कितना यूनिट प्रोड्यूस किया एंड सेल किया, 1000 ऑलरेडी यहाँ पे मैंने लिख के रखा है आपको, 18 लाख आपका डायरेक्ट मटेरियल हो जाएगा। सेकेंड हमारा direct wages, so second direct wages आपका 10 लाख रुपीस दिया हुआ है, तो डायरेक्ट वेजेस 10 लाख हो जाएगा आपका। नाउ थर्ड डायरेक्ट एक्सपेंसेस पूरे प्रॉब्लम में गिवन नहीं है तो लिखने की भी जरूरत नहीं है। ये दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो हमको मिल जाएगा प्राइम कॉस्ट।
प्राइम कॉस्ट, ये हमारा प्राइम कॉस्ट मिल गया एंड दैट इज 28 लाख। 28 लाख हमारा प्राइम कॉस्ट हो जाएगा। इसका सीपीयू निकालना है आपको, तो सिंपल आप क्या करेंगे, 18 लाख डिवाइडेड बाय 1000, इस 18 लाख को 1000 से डिवाइड कर देंगे, आपका आएगा 1800, 1800 आपका कॉस्ट पर यूनिट आएगा। 10 लाख को डिवाइड कर देंगे तो आपका 1000 आएगा डायरेक्ट वेजेस, एंड 28 लाख को 1000 से डिवाइड करेंगे तो 2800, ये आपका कॉस्ट पर यूनिट क्या हो जाएगा, फाइंड आउट हो जाएगा। नाउ प्राइम कॉस्ट के बाद हमारा थर्ड होता है दैट इज फैक्ट्री ओवरहेड्स। तो हम यहाँ पे लिखेंगे factory overhead. So factory overheads, यहाँ पे जो भी एक्सपेंसेस दिए सब फैक्ट्री से रिलेटेड है, जैसे आपका पावर एंड स्टोर है, डायरेक्ट वेजेस है, फैक्ट्री लाइटिंग है, cost of rectifying defective work है। तो यहाँ पे जगह नहीं है तो मैं इसका वर्किंग कर देता हूँ और वर्किंग नोट नंबर लिख देंगे। तो यहाँ पे आपका working note number one, number one factory overheads हम यहाँ पे टोटल करेंगे, देखेंगे इसमें फर्स्ट है आपका power and store, power and store and that amount is two lakh forty thousand. Indirect wages and that amount is 3 lakh. Factory lighting and factory lighting का अमाउंट है 1,20,000. Cost of rectifying defective work, cost of rectifying defective work and that amount is 60,000. और देखेंगे क्या था, that is, uh, sale of scrap. आपको पता है सेल ऑफ स्क्रैप क्या हो जाएगा, वहाँ से माइनस हो जाएगा। और लास्ट में दिया repair and depreciation of machinery, repair and depreciation of, shortcut में लिखा of machinery and that amount is 2 lakh. इसको टोटल कर देंगे हम तो आएगा आपका 2 lakh, 3 lakh, 5 lakh, 6 lakh, 8 lakh, 9 lakh twenty thousand. Nine lakh twenty thousand कैलसी रहेगा आपके पास, ले आप टोटल कर लेंगे। इस टोटल में से हम क्या करेंगे, लेस कर देंगे, that is sale of scrap.
Sale of scrap आपको वहाँ पे गिवन था, that is 40,000। सो 40,000 माइनस कर देंगे, विल गेट 8,80,000। 8,80,000 हमारा क्या आ जाएगा फैक्ट्री ओवरहेड्स। हम यहाँ पे लिखते थे बट हमारा ये पूरा जगह क्या हो जाता, कवर हो जाता, सो दैट हमने एक ही साथ लिख दिया, दैट इज 8,80,000। ये हमारा वर्किंग नोट नंबर 1 हो जाएगा। यहाँ पे लिख सकते हैं आप वर्किंग नोट नंबर 1, एग्जामर को मालूम पड़ेगा 8,80,000, 8,80,000 इसको ऐड कर देंगे, सो विल गेट 36,80,000, 36,80,000। ये हमारा क्या मिल जाएगा, वर्क कॉस्ट मिलेगा, वर्क कॉस्ट। नाउ जैसे ही हमको क्या मिला, वर्क कॉस्ट मिला। वर्क कॉस्ट के बाद अगर आपको याद होगा तो हम लोग क्या करते हैं, वर्क कॉस्ट के बाद हमारा फोर्थ होता है that is office and administrative overheads. तो आप देखेंगे वहाँ पे ऑफिस एंड एडमिन, अभी तक हम लोग क्या करते थे कि ऑफिस से रिलेटेड जितने भी हमारे क्या होते थे एक्सपेंसेस होते थे वो सब हम क्या करते थे वहाँ पे एक एक ढूंढ के लिखते थे, बट यहाँ पे एक ही दिया हुआ है ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स या एक्सपेंसेस 6,80,000 गिवन है यहाँ पे, तो हम लिख देंगे यहाँ पे office and administrative overhead and, uh, that amount is six lakh eighty thousand, six lakh eighty thousand ये हमारा मिल जाएगा। इन दोनों को टोटल करेंगे हम लोग, दैट इज देख लो एट एट सिक्सटीन को सिक्स आएगा, carry one, twelve thirteen and that is, uh, three, thirty three lakh sixty thousand and that is called as cost of production, cost of production. Now cost of production, cost of production के बाद हम क्या करते हैं, इसमें ऐड करते हैं selling and distribution overhead, selling and distribution overheads. तो यहाँ पे देखेंगे fifth one selling and distribution overhead, shortcut लिख रहा हूँ वहाँ पे, वो भी गिवन है आपका, दैट इज 1,20,000। 1,20,000 को क्या करेंगे, टोटल करेंगे तो हमको मिल जाएगा thirty three, thirty four, thirty four lakh eighty thousand. ये हमारा जाएगा टोटल कॉस्ट या cost of goods sold, cost of goods sold. And जैसे हमको कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मिल गया, हम क्या करेंगे यहाँ पे बताइए आप लोग, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मिल गया आपका, selling and sorry cost of production में हमने क्या किया, yes selling and distribution add किया, हमको क्या मिल जाएगा, cost of goods sold. Cost of goods sold मिल गया आपका। तो यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद बताइए आप लोग, थोड़ा भी अगर आपको फॉर्मेट याद है तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के बाद क्या करेंगे हम लोग, उसमें प्रॉफिट ऐड करना रहता है, या ये आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बोलो या आपका क्या होता है टोटल कॉस्ट, इसमें हम लोग ऐड कर देंगे प्रॉफिट आपका। टोटल देख लो कहीं हमारा कहीं मिस्टेक तो नहीं हो रहा है आपका। यस 36, देखिए मिस्टेक हो, हो रहा है यहाँ पे, मिस्टेक यहाँ पे 36 में हमने क्या किया, ये ऐड किया तो यहाँ पे आएगा 13 और यहाँ पे आएगा 4, जो हमने कैरी नहीं लिया यहाँ पे forty three, forty three lakh sixty thousand, उसमें ऐड करेंगे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तो आएगा forty four lakh eighty thousand. Yes forty four lakh eighty thousand हमारा क्या हो जाएगा, cost of good sold. Cost of good sold के बाद हमको क्या करना है, यहाँ पे ऐड प्रॉफिट हो जाएगा आपका। नाउ प्रॉफिट हमको गिवन नहीं है, नहीं गिवन है तो क्या करेंगे हम लोग, सेल्स हमको देखना है कि सेल्स दिया है क्या, तो यस पूरे problem में आपको सेल्स दिया हुआ है। एंड सेल्स आपने देखा वहाँ पे 1000 टीवी सेट आपने क्या किया है, सेल किया है, 1000 टीवी सेट आपने सेल किया है, जिसका कॉस्ट आपको वहाँ पे दिया है that is 62 lakh. Now 62 lakh अगर हमको दिया हुआ है सेल, दैट मीन्स what, जो डिफरेंस आएगा, जो हमारा बैलेंसिंग फिगर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, 62 lakh minus 44 lakh eighty thousand, 62 lakh minus 44 lakh eighty thousand minus करो, आप देखो वहाँ पे कितना आएगा, दैट इज 17 लाख ट्वेंटी थाउजेंड, 17 लाख ट्वेंटी थाउजेंड हमारा क्या आ जाएगा, प्रॉफिट। नाउ ये हमारा cost sheet क्या हो गया, रेडी हो गया। जो नॉर्मल cost sheet आपको problem में दिया था उसको हमने सिर्फ कॉपी एंड पेस्ट किया यहाँ पे। ये cost sheet रेडी हो गया हमारा करंट ईयर का। सिर्फ इसका हमको सीपीयू फाइंड आउट करना है। सबको क्या करना है, आपको 1000 से डिवाइड करना है। देखेंगे इसको 1000 से डिवाइड करेंगे तो आपका eight lakh eighty thousand divided by one thousand eight hundred and eighty. क्या करना आपको 1000 से डिवाइड करना, तो तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो क्या करो, आपके जितने भी आपके जीरो है कैंसिल करते जाओ, आपको कॉस्ट मिल जाएगा। Now thirty six lakh eighty thousand, three zero cancel कर दो, three six eight zero, three six eight zero, यहाँ पे तीन जीरो के सिक्स एट्टी हो जाएगा आपका, six eighty. Now forty three lakh sixty thousand, तीन जीरो कैंसिल करो, four three six zero, four three six zero. Now one lakh twenty thousand को डिवाइड करेंगे 1000 से, कितना आएगा 120।
Now forty four lakh eighty thousand को डिवाइड करेंगे वन थाउजेंड से, कितना आएगा आपका four thousand four hundred and eighty, four thousand four hundred and eighty. And last में प्रॉफिट का सेवनटीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड को डिवाइड करेंगे तो आएगा one seven two zero, one seven two zero that is profit. And sale का हमारा मिल जाएगा दैट इज सिक्सटी टू लाख को वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे six thousand two hundred, that is six thousand two hundred हमारा क्या हो जाएगा सेलिंग प्राइस। होप आप लोग को ये समझ में आया। यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, हमको सिर्फ क्या करना है, कॉपी एंड पेस्ट करना था यहाँ पे। नाउ ये करंट ईयर का cost sheet हमारा क्या हो गया, रेडी हो गया। नाउ करंट ईयर के बेस पे अब हमको क्या बनाना है, Estimated cost sheet बनाना है। होप आपको यहाँ पे थोड़ा सा लाइट आ रहा होगा, दिखाई नहीं देगा, बट होप आपको समझ में आएगा मैं बोल रहा हूँ। सो देखेंगे वहाँ पे Estimated cost sheet कैसे बनती है। नीचे आपको इन्फॉर्मेशन दिया था। First, material cost and direct wages cost will increase by ten percent and fifteen percent respectively. यहाँ पे जो हमारा मटेरियल है वो टेन परसेंट से इंक्रीज हो रहा है। फर्स्ट डायरेक्ट मटेरियल, अभी टेन परसेंट से इंक्रीज करना है तो बेटा आप ये कोई भी मिस्टेक मत करना कि एटीन लाख को आप क्या करेंगे, एटीन लाख में टेन परसेंट इंक्रीज करेंगे, one lakh eighty thousand that is nineteen lakh eighty thousand, ऐसा नहीं करना है। यहाँ पे कॉस्ट पर यूनिट हमको, यहाँ पे कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है तो हम देखेंगे कैलकुलेशन कर लेंगे डायरेक्ट मटेरियल का। वर्किंग नोट नंबर टू आपका डायरेक्ट मटेरियल देखेंगे कैसे कैलकुलेशन हो रहा है। नाउ डायरेक्ट मटेरियल में बोला कि आपका सबसे पहले मैं आपको बताता लास्ट ईयर का cost, cost per unit last year का कितना देखिए आपका one thousand eight hundred, one thousand eight hundred हमारा लास्ट ईयर का कॉस्ट है। उसमें ऐड करेंगे कितने से इंक्रीज हो रहा है आपका, दैट इज मटेरियल हमारा टेन परसेंट से इंक्रीज हो रहा है, एट टेन परसेंट इंक्रीज, तो टेन परसेंट इंक्रीज हो रहा है, दैट मीन्स व्हाट, one thousand eight hundred का टेन परसेंट वन एटी, वन एटी करेंगे यहाँ पे आ जाएगा वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एंड एटी, ये हमारा क्या हो जाएगा करंट ईयर का कॉस्ट हो जाएगा। तो वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एट्टी हमारा करंट ईयर का कॉस्ट हो गया। तो टोटल कॉस्ट के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी इंटू जितना भी यूनिट आपने क्या किया प्रोड्यूस किया। बताइए आपने कितना यूनिट प्रोड्यूस किया, नेक्स्ट ईयर में हमने कितना प्रोड्यूस करना है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो आप वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी अगर मैं यहाँ पे लिख दूं one thousand nine hundred and eighty into five, one thousand five hundred, ये आपके लिए मैंने लिख दिया। आपके पास कैलसी है, आप क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, करिए आप one thousand five hundred into one thousand.
980 आपका आएगा twenty nine lakh seventy thousand, twenty nine lakh seventy thousand. Hope आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, लाइट आ रहा है बट फिर भी 29 लाख मैं बोल रहा हूँ याद रखना 29 लाख सेवेंटी थाउजेंड। और इसका कॉस्ट पर यूनिट आपके सामने है 1980, 1980। यहाँ से मैं आपको स्टार्टिंग से लिखता हूँ 1980, ये आपका क्या हो जाएगा कॉस्ट। आप इसको डिवाइड करो 1500 से, इतना आएगा 1980। नाउ तो जैसे आपने क्या किया डायरेक्ट मटेरियल को क्या किया कैलकुलेट किया, सेम वैसे होप आपको समझ में आया रहेगा। वापस एक बार देख लो आप, कॉस्ट प्राइस पर यूनिट किसका, डायरेक्ट मटेरियल का, लास्ट का कितना आपका 1800 गिवन है। इस साल कितने से इंक्रीज हुआ वो 10% से, तो 10% 1800 का कितना होगा 180, तो टोटल कितना आएगा 1980 इंटू 1500। सेम वैसे ही ये हमारा देखो सेकेंड एडजस्टमेंट, तो हम यहाँ पे लिख देंगे वर्किंग नोट नंबर में सेकेंड। नाउ थर्ड भी हम लोग ऐसे ही कर लेते हैं वेजेस का, डायरेक्ट वेजेस। सो बोलिए आप डायरेक्ट वेजेस का यहाँ पे देखेंगे तो आपका लास्ट ईयर का कॉस्ट कितना आपका 1000, cost per unit, cost per unit ये लास्ट ईयर का, यहाँ पे भी थोड़ा सा लिख देता हूँ मैं लास्ट ईयर ब्रैकेट में, यहाँ पे भी आपका दैट इज 1000, ये last year L Y that means what last year, इसमें हम लोग भी ऐड हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है 15% increase in current year. So 15%, 1000 का 15% आप सबको पता है 150 हो जाएगा, तो टोटल हो जाएगा 1150 हमारा डायरेक्ट वेजेस का कॉस्ट हो जाएगा पर यूनिट। और आपने कितना यूनिट प्रोड्यूस किया 1500, तो क्या करेंगे आप लोग 1500 इंटू 1150, ये हमारा क्या हो जाएगा second direct wages, direct wages यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 1500 इंटू 1150, 1150 आप मल्टीप्लाई करेंगे उसको 1500 इंटू 1150 आपका आएगा, देखिए कितना आता है आपका seventeen lakh twenty five thousand, seventeen lakh twenty five thousand. Hope आपको दिखाई दे रहा होगा, नहीं दिखाई दे रहा है तो भी आप सुन के लिख लीजिए। एंड इसका जो कॉस्ट पर यूनिट आएगा 1150, 1150 कॉस्ट पर यूनिट। ऑलरेडी यहाँ पे फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं बिकॉज हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया है। नाउ हमको डायरेक्ट मटेरियल मिल गया, डायरेक्ट वेजेस मिल गया, डायरेक्ट एक्सपेंसेस है नहीं, सो हमको ये दोनों क्या मिल जाएगा आपका प्राइम कॉस्ट।
prime cost and दोनों को ऐड कर देंगे, मटेरियल को एंड डायरेक्ट वेजेस को, twenty nine lakh seventy thousand and seventeen lakh twenty five thousand. तो देखेंगे आपका कितना आ जाता है, जीरो फाइव नाइन नाइन और सेवन सिक्सटीन, कैरी आएगा वन थ्री और one four, that is forty six lakh, forty six lakh ninety five thousand हमारा क्या मिलेगा, prime cost, that is forty six lakh ninety five thousand exactly right है हमारा। इसके बाद आपको पता है कि जो हमारा थर्ड होता है वो factory overheads, factory overhead. Now so factory overhead यहाँ पे देखेंगे तो आपको फैक्ट्री ओवरहेड्स आपका था एट लाख एटी थाउजेंड, बट यहाँ पे आपको करंट ईयर में क्या बोला है कि factory overheads will be recovered as percentage of direct wages. तो यहाँ पे मैं फैक्ट्री ओवरहेड्स का कैलकुलेशन कर रहा हूँ, कैसे बोला याद रखना, फॉर्मूला आपको problem ले, problem में ही दिया रहेगा। दिया है factory overheads will be recovered as percentage of direct cost. तो फैक्ट्री ओवरहेड्स आपका डायरेक्ट वेजेस पे डिपेंड करता है, तो सिंपल हमारा फॉर्मूला बन जाएगा यहाँ पे working note number 4, factory overhead. So factory overheads कैसे कैलकुलेट करेंगे हम लोग, फॉर्मूला देखिए, आप क्वेश्चन को एक बार रीड कीजिए। क्वेश्चन में क्या दिया था, factory overheads will be recovered as percentage of direct wages. जो आपका फैक्ट्री ओवरहेड्स है किस पे होगा आपका, परसेंटेज ऑफ डायरेक्ट वेजेस। तो फॉर्मूला आपके क्वेश्चन में ही है आपका, देखो वहां पे क्या हो जाएगा, वर्क ओवरहेड्स आपका ओवरहेड्स रहेगा, उसी पे देखेंगे यहाँ पे फैक्ट्री ओवरहेड्स या वर्क ओवरहेड्स दोनों लिख सकते हैं हम लोग। Work overhead upon, work overhead upon किसका बोला, डायरेक्ट वेजेस, डायरेक्ट वेजेस। ये कभी का रहेगा, ये लास्ट ईयर का रहेगा। वर्क ओवरहेड्स, इसको हम फैक्ट्री ओवरहेड्स भी बोलते हैं, ये लास्ट ईयर का, लास्ट ईयर एल वाई मतलब लास्ट ईयर, ये भी आपका लास्ट ईयर। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे मेरे को और भी जगह चाहिए बिकॉज जगह कम पड़ जाएगा, तो ये हमारा लास्ट ईयर का है, मैं यहाँ पे रफ कर देता हूँ इसको। Last year that is previous year, last year that is previous year into, into direct wages, या आप बोल सकते हैं into direct wages of the current year. Direct wages के बेस पे लेना है आपको, तो direct wages of current year, डायरेक्ट वेजेस, तो यहाँ पे आ जाएगा करंट ईयर। फॉर्मूला याद रखो, मैंने बताया problem में ही फॉर्मूला दिया, इसके बाद भी जो भी दिया हम ऐसे सेम फॉर्मूला यूज करेंगे। देखिए क्या दिया आपको, factory overheads will be recovered as percentage of direct wages. तो फैक्ट्री ओवरहेड्स यहाँ पे हम लिख सकते हैं factory overheads upon percentage of direct wages, तो डायरेक्ट वेजेस और ये करंट ईयर का, ये दोनों लास्ट ईयर का रहेगा, ये करंट ईयर का रहेगा। सो देखेंगे यहाँ पे वर्क ओवरहेड्स आपको लास्ट ईयर का कितना दिया हुआ है, देखेंगे वहां पे, that is, देखिए वापस कितना दिया आपको वहां पे, एट लाख एट्टी थाउजेंड दिया था हमारा फैक्ट्री ओवरहेड्स एट लाख एट्टी थाउजेंड, तो लिखेंगे यहाँ पे eight lakh eighty thousand upon direct wages, direct wages हमारा टेन लाख दिया हुआ है, direct wages ten lakh into direct wages of current year, तो करंट ईयर का डायरेक्ट वेजेस आपका दिया है seventeen lakh twenty five thousand, seventeen lakh twenty five thousand. Now तो सेवनटीन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे हम लोग क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट करेंगे। आप कर सकते हैं eight lakh eighty thousand divided by ten lakh into seventeen lakh twenty five thousand. वापस बोल रहा हूँ, eight lakh eighty thousand divided by ten lakh into seventeen lakh twenty five thousand करेंगे, देखिए कितना आएगा वहां पे कैलसी, that is आपका आएगा fifteen lakh eighteen thousand, fifteen lakh eighteen thousand, fifteen lakh eighteen thousand. कैलसी का यूज करेंगे आप लोग, eight lakh eighty thousand divided by ten lakh into seventeen lakh twenty five thousand आएगा आपका fifteen lakh eighteen thousand, yes fifteen lakh eighteen thousand आ जाएगा हमारा। तो ये हमारा जो है ये क्या हो जाएगा आपका फैक्ट्री ओवरहेड्स हो जाएगा हमारा, that is fifteen lakh eighteen thousand, fifteen lakh eighteen thousand. इसको अगर हम ऐड कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, फैक्ट्री ओवरहेड्स। थोड़ा सा नीचे ऊपर हो रहा है, मेरे, मुझे ऐसा लग रहा है कि because ये prime cost, yes prime cost का अमाउंट ये है एंड फैक्ट्री ओवरहेड्स का अमाउंट ये है, दोनों को ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, वर्क कॉस्ट, वर्क कॉस्ट मिल जाएगा बच्चों। ऐड कर देते हैं हम लोग, zero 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 five eight thirteen, thirteen को थ्री आएगा, कैरी कितना आएगा वन, टेन और वन इलेवन, कैरी आएगा वन, सेवन और फाइव ट्वेल्व, कैरी आएगा वन, फाइव और one six, that is sixty two lakh thirteen thousand. Hope कैलसी का यूज करेंगे, टोटल कितना आएगा आपका सिक्सटी टू लाख थर्टीन थाउजेंड आएगा। चेक कर लो वहाँ पे एक बार, sixty two lakh thirteen thousand आ रहा है क्या?
यस, 62,13,000 आएगा हमारा ना। उसके बाद हमको क्या करना है, वर्क कॉस्ट के बाद आपको याद होगा ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड्स हमको ऐड करना है। तो फोर्थ वन हो जाएगा हमारा office and administrative overhead. Office and administrative overhead के बारे में क्या बोला था आपको, बोलिए। वहां पे दिया था कि office overheads and selling overheads will be recovered as percentage of work cost. यहाँ पे हमको परसेंटेज ऑफ वर्क कॉस्ट, जैसे मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया था, सेम वैसे ही हमको क्या करना है, यहाँ पे भी फॉर्मूला यूज करना है। तो जैसे मैंने बताया था यहाँ पे जगह थोड़ा सा है, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ आपका, that is, uh, adjustment number fifth, office and administrative overheads, office and administrative overhead formula मैंने बताया था, बोलिए वापस देखिए, problem में आपको दिया है formula, office overheads and selling overheads will be recovered as percentage of work cost. तो क्या करेंगे आप लोग, फॉर्मूला मैंने बताया था आपका, देखिए office and administrative overheads last year का लेंगे, ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड ये लास्ट ईयर का, यहाँ पे भी लिख देता हूं मैं लास्ट ईयर का, अपॉन क्या बोला था उसके बाद वर्क कॉस्ट, तो work cost, work cost last year का, यहाँ पे भी लास्ट ईयर का, इनटू वर्क कॉस्ट, ये करंट ईयर का रहेगा। मैंने बताया था यहाँ पे दोनों लास्ट ईयर का रहेगा, यहाँ पे क्या रहेगा करंट ईयर का, जिसका परसेंटेज आपको फाइंड आउट करना है, जिस पे फाइंड आउट करना है, है ना। तो ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव का फाइंड आउट करना किसके ऊपर, वर्क कॉस्ट, तो office and administrative overheads upon work cost last year का इनटू वर्क कॉस्ट कौन सा आपका करंट ईयर का। तो अमाउंट आपके सामने यहाँ पे देखेंगे, office and administrative overheads last year का आपके पास यहाँ पे देखेंगे अमाउंट 6,80,000 दिया है, तो लिखेंगे 6,80,000 अपॉन वर्क कॉस्ट कितना दिया आपका 36,80,000, 36,80,000, चेक कर लो, 36,80,000 इनटू वर्क कॉस्ट करंट ईयर का, तो करंट ईयर का वर्क कॉस्ट आपका ये है आपका 62,13,000, 62,13,000। अब इसको आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है, 6,80,000 divided by 36,80,000 into 62,13,000। देखेंगे वहां पे चेक करेंगे, यस कितना आ रहा है बोलिए जल्दी, 11,48,054, 11,38,054। चेक करो वापस एक बार, 11,38,054, यस 11,48,54, सॉरी 48 आएगा, 11,48,000 fifty four rupees आएगा। ये हमारा क्या मिल जाएगा, that is office and administrative overheads 11 lakh forty eight thousand fifty four. अब इसको हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। इसको ऐड करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, cost of production, cost of production. Now जैसे हमको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिलेगा, टोटल कर देते हैं, 4 5 0 11 को 1 कैरी आएगा, 1 4 और 2 6 हो जाएगा आपका, 3 एंड 7, टोटल आएगा seventy three lakh sixty one thousand fifty four. Seventy three lakh check कर लेंगे आप लोग वहाँ पे, कैलसी आएगा आपके पास seventy three lakh sixty one thousand fifty four. Now ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिल गया, और जैसे हमको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिलेगा हमको क्या फाइंड आउट करना है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स। तो फिफ्थ हो जाएगा हमारा, add selling and distribution overhead, shortcut लिख रहा हूं मैं। Now selling and distribution overheads भी जैसे हमने office and administration, administration overheads find out किया, सेम वैसे ही हमको क्या फाइंड आउट करना है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स। तो जगह नहीं है बट मैं यहाँ पे जगह एडजस्ट करता हूँ आपके लिए, थोड़ा सा देख लेंगे। एडजस्टमेंट नंबर 6 रहेगा। सो एडजस्टमेंट नंबर 6 में selling and distribution overheads, selling and distribution overhead, बोलिए आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। Okay, now selling and distribution overheads formula same, जैसे हमने यहाँ पे देखो ऑफिस का फाइंड आउट करना था, क्या लिखा हमने, ऑफिस एंड एडमिन ओवरहेड्स, तो यहाँ पे लिखेंगे selling and admin overheads, selling and admin overhead, ये कभी का रहेगा लास्ट ईयर, अपॉन सेम क्या रहेगा, वर्क कॉस्ट पे फाइंड आउट करना है, वर्क कॉस्ट ये भी कभी का रहेगा आपका लास्ट ईयर का रहेगा, इनटू वर्क कॉस्ट कभी का रहेगा करंट ईयर का, करंट ईयर। सो देखेंगे यहाँ पे selling and distribution overheads last year का कितना दिया आपका, 1,20,000 अपॉन वर्क कॉस्ट आपको सेम यहाँ पे thirty six lakh eighty thousand into work cost current year का आपका दे सेम sixty two lakh thirteen thousand, sixty two lakh thirteen thousand. चलो इसको फाइंड आउट करेंगे आप लोग, one lakh twenty thousand divided by thirty six lakh eighty thousand into sixty two lakh thirteen thousand, देखिए कितना आएगा आपका, that is two lakh two thousand five hundred and ninety eight, two lakh Two thousand two lakh two thousand five hundred and ninety, five hundred and ninety eight. Hope आपका 98 है वो। यस, नाउ ये हमारा सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स मिल गया, तो लिख देंगे हम लोग that is two lakh two thousand five hundred and ninety eight. इसको ऐड कर देंगे तो हमको टोटल कॉस्ट मिल जाएगा आपका। क्या मिलेगा आपको? Total cost. ये भी हमारा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड हमने लिखा है, ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के जगह पे आपको पता होगा टोटल कॉस्ट हो जाएगा। रीजन इज दैट यहाँ पे opening stock of finish goods, closing stock of finish goods नहीं है, तो टोटल कॉस्ट होगा हमारा। Now selling and distribution add कर देंगे तो मिलेगा total cost, and total cost में हम क्या ऐड करते हैं? प्रॉफिट। सो यहाँ पे देखेंगे टोटल कर देते हैं, एट फोर ट्वेल्व कैरी आएगा वन सिक्स और नाइन फिफ्टीन, कैरी आएगा one six three six five and seven, seventy five lakh sixty three thousand five six hundred and fifty two, seventy five lakh sixty three thousand six hundred and fifty two हमारा टोटल कॉस्ट आपका सिक्स हो जाएगा। प्रॉफिट इसमें ऐड करेंगे, ऐड प्रॉफिट, प्रॉफिट ऐड कर देंगे आप लोग, क्या मिलेगा आपको? सेल मिल जाएगा, that is seventh one. And sale दिया है आपको problem में, problem में दिया था लास्ट में, देखेंगे कि हमने नेक्स्ट ईयर में 1500 टीबी सेट किया, सेल किया है एट द रेट रुपीज 6600। तो आप यहाँ पे लिख देंगे दैट इज 1500 इंटू 6600, यहाँ पे 1500 टीबी, 1500 टीबी इंटू 6600 आप मल्टीप्लाई करेंगे, देखेंगे कैलसी का यूज़ करो, देखो कितना आता है आपका 1500 into 6600, that is 99 lakh. करके देखो आप 99 लाख आएगा आपका। नाउ 99 लाख आ गया तो जो हमारा डिफरेंस आएगा, जो हमारा बैलेंसिंग फिगर आएगा वो क्या हो जाएगा? प्रॉफिट हो जाएगा। तो क्या करेंगे, 99 लाख माइनस 75 लाख 63,652 माइनस करो, माइनस करने पे आएगा आपका twenty three thousand, sorry twenty three lakh, twenty three lakh thirty six three forty eight, thirty six three forty eight, ये हमारा क्या हो जाएगा? प्रॉफिट हो जाएगा। Twenty three lakh thirty six thousand three hundred and forty eight हमारा क्या होगा? प्रॉफिट। नाउ ये हमारा Estimated cost sheet भी रेडी हो गया। यहाँ पे मैंने वर्किंग नोट बहुत सारी जगह पे नहीं लिखा है तो लिख देते हैं। ऑफिस का आपका, आपका वर्किंग नोट नंबर फोर्थ किसका था? फैक्ट्री ओवरहेड्स लिख देते हैं यहाँ पे। फैक्ट्री ओवरहेड्स का आपका वर्किंग नोट 5, ऑफिस का सिक्स एंड, सॉरी सॉरी आपका फैक्ट्री ओवरहेड्स फोर्थ हो जाएगा, ऑफिस का फिफ्थ हो जाएगा एंड सेलिंग का सिक्स्थ हो जाएगा। नाउ सिर्फ हमारा क्या फाइंड आउट करना बाकी वहाँ पे सीपीयू फाइंड आउट करना है, तो सबको क्या करना आप लोगों को 1500 से डिवाइड करना है, forty six lakh ninety five thousand. देखेंगे यहाँ पे forty six lakh ninety five thousand को डिवाइड करेंगे कितना आएगा आपका, that is three thousand one hundred and thirty, three thousand one hundred and thirty इसको टोटल करेंगे तो भी उतना आएगा। नाउ उसके बाद आपका fifteen lakh eighteen thousand, fifteen lakh eighteen thousand को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा one thousand twelve rupees, one thousand twelve rupees आएगा। Now sixty two lakh thirteen thousand, sixty two lakh thirteen thousand में आएगा four one four two, four one four two. Now eleven lakh forty eight thousand fifty four, seven six five, seven six five point में आ रहा है देखो वहाँ पे पॉइंट में कितना आपका थर्टी सेवन, थर्टी सेवन। उसके बाद आपका seventy three lakh sixty one thousand fifty four divided by one thousand five hundred, देखिए कितना आएगा आपका four thousand nine hundred and seven, four thousand nine hundred and seven, sorry four thousand nine hundred and seven point thirty seven, two lakh two thousand five hundred ninety eight, इसका आएगा one thirty five, one thirty five point six. And उसके बाद आपका seventy five lakh sixty three thousand six hundred and fifty two, उसका आएगा आपका five thousand forty two, five thousand forty two point कितना आएगा देखा आपका फोर्टी थ्री। एंड लास्ट में प्रॉफिट का आएगा twenty three lakh thirty six thousand three hundred and forty eight divided by one thousand five hundred, one thousand five hundred and fifty seven, one thousand five hundred and fifty seven point fifty seven. Now sale का प्राइस कितना आपको गिवन था वहां पे, आप टोटल कर लेंगे तो भी मिलेगा सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड गिवन था, फाइंड आउट करने की जरूरत भी नहीं है, सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ये हमारा क्या हो जाएगा, सीपीयू मिल गया आपका। नाउ ये हमारा पूरा problem यहाँ पे क्या हुआ, कंप्लीट हुआ। होप आपको समझ में आ रहेगा। That is called as estimated cost sheet. Estimated cost sheet में सबसे पहले आपको जो लास्ट ईयर का इंफॉर्मेशन दिया रहेगा उसके बेस पे trading and profit and loss account दिया रहेगा, उसके बेस पे हमको करंट ईयर का क्या करना है, cost sheet बनाना है। करंट ईयर का cost sheet बनाने के बाद इसी के बेस पे हमको Estimated cost sheet बनाना है। Estimated cost sheet में आपको इन्फॉर्मेशन दिया रहेगा, यहाँ पे तो बहुत सारे कैलकुलेशन भी दिए थे, फॉर्मूला याद रखना, जो भी फाइंड आउट करना है, जिस पे फाइंड आउट करना है, तो जैसे ऑफिस को किस पे फाइंड आउट करना था, वर्क कॉस्ट पे, तो office and administrative overheads upon work cost into work cost, तो पहले लास्ट ईयर और current year, office and administrative overheads upon work cost दोनों लास्ट ईयर करेंगे, and into work cost current year का, सेलिंग का same selling and distribution overheads upon work cost into work cost. And वैसे यहाँ पे जब हमने क्या फाइंड आउट किया था आपका दैट इज फैक्ट्री ओवरहेड्स, इसको भी डायरेक्ट वेजेस पे बोला था, तो फैक्ट्री ओवरहेड्स या वर्क कॉस्ट अपॉन आपका क्या हो जाएगा डायरेक्ट वेजेस लास्ट ईयर का into direct wages current year का। होप ये फॉर्मूला आपको समझ में आया रहेगा। मैंने इसलिए बार बार रिवाइज किया, वापस रिवाइज कर रहा हूँ। problem में ही यहाँ पे अलग से कोई भी फॉर्मूला आपको बाय हार्ट करने की जरूरत नहीं है, problem में ही आपको फॉर्मूला भी दिखेगा, ठीक है। सो अगर आपको ये समझ में आया तो बेटर है, बहुत अच्छी बात है। आप एक बार नहीं दो बार देखो, तीन बार देखो, और उसके बाद भी कोई डाउट है तो आप क्या करेंगे, लाइव सेशन में क्लियर करेंगे। उसके बाद भी कोई problem है तो आप कॉस्ट है ना आपका कमेंट करके भी बता सकते हैं, डेफिनेटली आपका problem का सोल्यूशन दिया जाएगा, ठीक है। सो नेक्स्ट LECTURE में इससे भी अच्छा हम लोग problem करेंगे आपका Estimated cost sheet का। Thank you.